वो एक अच्छे व्यक्ति अच्छा व्यक्तित्व एक गलत पार्टी में हैं और ये वो भी महसूस करते थे आज उनको जब हम शामिल कर रहे हैं तो मुझे खुशी भी हो रही है कि now the right person is in the right party वो एक अच्छे व्यक्ति अच्छा व्यक्तित्व एक गलत पार्टी में हैं और ये वो भी महसूस करते थे आज उनको जब हम शामिल कर रहे हैं तो मुझे खुशी भी हो रही है कि now the right person is in the right party व्यक्ति सही पार्टी में हैं जहां उनका उप्योग देश की सेवा में आदर्णिय नरिंद्र मोदी जी के नेत्रतों में हम कर सकेंगे अगर हम इनके राजनीतिक जीवन को देखें तो he has always paid the price for principles इन्होंने राजनीती में नीतियों के कारण कीमत चुकाई है और उस कीमत को चुकाने में कभी भी पीछे नहीं रहे हैं फिर चाहे वो रेल मंत्री के रूप में हो और उसके बाद भी जिस तरीके से उन्होंने पार्टी के अंदर ट्रेनमूल कॉंग्रेस में भी इन सारी बातों को कहते रहें उजागर करते रहे समय समय पर वो बताता है कि एक विचारशील व्यक्तित हो किस तरीके से अपनी बातों को रखता है और अभी भी अगर हम देखे तो आप राज्यसभा के सदस्य थे फॉर प्रिंसिपल्स आपने राज्यसभा की सीट छोड़ी है ये आइडिलिजम वर्सेज ऑपर्चुनिजम यानि ऑपर्चुनिजम को छोड़ कर अफसरवादी विचार को छोड़ कर वैचारिक प्रिष्ट भूमी पर आपने भारतिय जनता पार्टी के साथ आए हैं और इसमें से हमको यह भी दिखने को मिलता है कि आप किस तरीके से वैचारिक त्रिष्टी से ऑपर्चुनिजम को छोड़ कर अफसरवादिता को छोड़ कर राज्य सभा की सीट छोड़ करके वैचारिक प्रिष्ट भूमी पर आपने भारतिय जनता पार्टी को जोइन किया है इसलिए हम सब लोग आपका स्वागत भी करते हैं और यह भारतिय जनता पार्टी की विशेष्टा को भी बताता है कि किस तरीके से आज मोदी जी के नित्रतों में सभी लोग देश की सेवा करने का अगर कोई फोरम प्लाटफॉरम राजनितिक दल कारे करने की इच्छा को पूरा करना यह करने का अगर फोरम और पार्टी है तो भारतिय जनता पार्टी है यह भी इस बात को दर्शाता है मुझे दिनेश जी कोई दो मेहने पहले मिले थे और दिनेश जी ने मुझे कहा था कि I want to serve the nation and I want to serve in the right way इन्होंने पार्टी की बात नहीं की थी लेकिन इनके मन में ललक और आप समझ सकते हैं जो हम बार-बार कहते थे कि त्रिनमूल कॉंग्रेस में भरष्टाचार अफसरवादिता लोकतंतर की हत्या इंस्टिटूशन को का घला घोटना ये सब कुछ विराजमान है और इसलिए समवेदन शील, विवेक शील, व्यक्तित्व, दिनेश त्रिवेदी ने त्रिनमूल कॉंग्रेस को धत्ता दे करके भारतिय जन्ता पार्टी में इन्होंने जोइन किया है और पश्चिम बंगाल में आप सेवा करेंगे पश्चिम बंगाल की आप सेवा करेंगे पश्चिम बंगाल के लिए आप निश्चित रूप से चुनाओं में भी आप बहुत अक्टिवली पार्टिस्पेट करेंगे लेकिन उसके साथ-साथ पश्चिम बंगाल की सेवा में आप अग्रगणी रूप में सारी संगठन को आपके समावेश करते हुए हम सब लोग आगे बढ़ेंगे आपका पुना स्वागत है यह आज की आपकी जॉइनिंग आइडियलिजम की को बढ़ावा देता है आपरचुनिजम को एक तरीके से नकारता है और इसी तरीके से अब सही व्यक्ति सही पारटी में सही प्लाटफॉर्म पर देश की सेवा करने का आपको मौका मिलेगा ऐसा मैं महसूस करता हूं पस्चि मंगाल की सेवा करने का मौका मिलेगा